Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. तो आइए दोस्तों, आज करते हैं स्टार्ट प्रैक्टिस कुछ मैथ्स के आए हुए स्टैंडर्ड टाइप के क्वेश्चन, कुछ बेहतरीन क्वेश्चंस देखेंगे जो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन में लगातार आ रहे हैं और आ भी सकते हैं। तो आइए इसी क्रम में आज पहला क्वेश्चन उठाता हूं मैं। देखिए क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन में लिखा जा रहा है, क्वेश्चन क्या है। ओके, क्वेश्चन है अगर एफ एक्स इक्वल्स टू आपके पास में है, if f x equals to under root of one plus x square आपके पास दिया गया है, f x equals to under root one plus x square, तो आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं कि पहला f of x into y is equal to होगा f x into f y. Okay, second option आपके पास में दिया गया है कि f of x into y जो होगा वो होगा f x plus f y. Third option में आपके पास में है कि f of x into y that is equals to greater than और equal to f x into f y. और फोर्थ ऑप्शन आपके पास में है f of x into y is less than और equal to f x into f y. तो आइए इसको सॉल्व करते देखिए किस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा। तो आपके पास f x equal to one plus under root one plus x square है, तो इसको हम ट्रिक से सॉल्व करने पर पहले बिलीव करते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं एक्स की जगह दो इनपुट ले लेता हूं, एक एक्स इक्वल टू वन और एक एक्स इक्वल टू टू। तो एफ सबसे पहले मैं एक्स की जगह पे वन डाला मैंने, तो देखिए वन प्लस वन का स्क्वायर कितना हो गया अपने पास में टू हो चुका है। और एफ ऑफ टू जो है मेरे पास में कितना हो चुका है, देखिए एफ ऑफ टू मेरे पास कितना हो चुका है, ये रूट टू हो चुका है, और f of two equal to one plus two का स्क्वायर फोर, तो ये कितना हो चुका है, ये रूट टू है सॉरी, और ये रूट फाइव। अब देखिए मैं यहाँ पे ट्रिक्स लगाता हूँ, तो मेरे पास पहली ट्रिक तो बिल्कुल गलत हो रही कि f x into y equal to f x plus x y, पहली तो लग ही नहीं रही है। दूसरी f x into y is equal to f x plus f y, ऐसा भी नहीं हो रहा है, क्योंकि अगर आप एफ एक्स इंटू वाई करेंगे, ओके, मतलब आपके पास में क्या हो जाएगा, अगर आप इसको देखिए आप एफ एक्स इंटू वाई करते हैं, मैं सेकंड नंबर ऑप्शन की बात करता हूँ, तो f of one into two is equal to f x plus f y, root two plus root five, बिल्कुल ऐसा नहीं है, है ना, ये भी गलत है, मतलब ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। थर्ड वाला देखते हैं, f of x into y, तो f of x into y देखिए एक्स इंटू वाई मतलब टू इंटू वन जो है is greater than और equal to f x into f y, मतलब root two into root five. तो आपके पास में एफ ऑफ टू कितना आ रहा है, अंडर रूट ऑफ फाइव जो है greater than root two into root five, बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं है। और बट जो फोर्थ ऑप्शन आपके पास में आ रहा है वो बिल्कुल सही आ रहा है, तो करेक्ट ऑप्शन फोर होगा, because f x into y कितना आ जाएगा root five, and root five is less than आ रहा है, है ना, रूट फाइव किससे लेस आ रहा है, root two into root five के प्रोडक्ट से। सो इस तरीके से root five is less than root ten. तो बहुत ही आसानी से बिना कुछ करे ये क्वेश्चन हमारा एज अ ट्रिक यूज़ करके हमारे पास आ चुका है। तो ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए हम लोग ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे। डन।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला देखिए क्वेश्चन जो इम्पोर्टेंट है वो क्या है। अगला क्वेश्चन है seven persons are to be seated in a row. Okay, मतलब कि लिख लीजिए इसको, seven persons are to be seated in a row. सात लोगों को एक कतार में बैठना है। The probability that आपको निकालना है, the probability that the probability that the two particular person, that the two particular person, that the two particular person sit next to each other, okay, sit next to each other. आपको बताना है प्रोबेबिलिटी की दो पर्टिकुलर पर्सन जो है sit next to each other. आपको बताना है कि प्रोबेबिलिटी की दो लोग जो हैं वो हमेशा एक आजू बाजू में बैठे, okay, next to each other. आपको बताना है कि ऐसे की प्रोबेबिलिटी बतानी है जिसमें दो पर्टिकुलर पर्सन है वो हमेशा आजू बाजू बैठे। तो देखिए ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए सबसे पहले आपके पास में सात लोग हैं, तो ये समझिए कि आपके पास सात लोग इस रो में ऐसे बैठे हुए हैं, one two three four five six seven, ठीक है ना, one two three four five six seven, सात लोग हैं। आपको कहना है कि seven person are to be seated in a row, okay, और आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि दो लोग जो हैं next to each other probability, तो दो मतलब टोटल आपको सात लोग ही बिठाने हैं, तो टोटल केसेस कितने हो गए देखिए फैक्टोरियल सेवन। अब इसमें से आपके मतलब प्रोबेबिलिटी निकालनी है ना, okay, to sit next to each other, ठीक है ना, मतलब दो बंदे ऐसे बंदे हैं जो साथ में ही बैठेंगे, ऐसे निकालना आपको। तो देखिए टोटल कितने हो गए, सेवन हो चुके हैं। अब मान लो आपके पास में ये दो बंदे हैं, ओके, ये हमेशा साथ में बैठने वाले हैं, ये दो कोई भी दो पर्टिकुलर पर्सन है, ये जो दो पर्टिकुलर पर्सन हैं आपके पास में, ये जो बंदे हैं ये साथ में बैठने वाले हैं। तो आप ये समझो कि ये जो चीज़ है इनको साथ में मान लो, ओके, ये इसको एक मान लो, इसको क्या मान लो, एक मान लो, ठीक है ना। पर्टिकुलर कोई दो लोग हैं और वो लोग साथ में ही बैठेंगे, ठीक है ना, prove that two particular person, दो फिक्स लोग हैं वो साथ में बैठेंगे। अब आप देखिए कि ये जो दो लोग हैं, ये दो लोग अपना बंच लेके कहाँ तक जा सकते हैं, इनके लिए कितने प्लेसेस दो लोग के लिए ऑक्यूपाई यहाँ पे हो रहे हैं। तो देखिए अब यदि ये दो लोग हैं तो कितने तरीके से मूव कर पाएँगे ये समझो आप पहले।
तो देखिए आपने क्या है, इन दोनों लोगों को साथ में ले लिया है, तो इन दोनों लोगों को साथ में एज अ यूनिट अगर आप मान रहे हो तो अब आपके पास टोटल प्लेसेस कितने बन रहे हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, और इनका खुद का कितना हो गया सिक्स। तो मतलब ये जो है इसके साथ में टोटल सिक्स पोजीशंस हो सकती हैं। ओके, तो यहाँ पे आप क्या लिखेंगे, कितने तरीके से आप इनको भर सकते हो, फैक्टोरियल सिक्स तरीके से जो है आपस में ये रीशफल हो सकते हैं, ठीक ना। जैसे कि आप ऐसा समझो, जैसे ये प्लेस है, फर्स्ट पे बैठे हुए हैं, एक है इधर और एक है इधर और एक है इधर, ऐसे समझो आप कि अगर मान लो पहले एक और दूसरे में थे, इसमें थे, इसमें थे, बट फिर इन्होंने कहा कि नहीं यार चलो इधर हो जाते हैं, फिर फिर क्या हुआ, बोले नहीं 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 हम लोग को इसमें बैठ जाना है, मतलब ये प्लेस खाली छोड़ दी इस तरीके से। तो टोटल इनके पास में, टोटल इनके पास में कितने तरीके होंगे, फैक्टोरियल छः तरीके हो जाएंगे, क्योंकि लोग कितने थे, सात थे ना, सात लोगों में से दो लोग जो हैं, पर्टिकुलर टू लोग जो हैं, पर्टिकुलर टू लोग हमेशा साथ में बैठते हैं, तो उन दोनों को साथ में कर दोगे तो बाकी जो टोटल हैं वो लोग को, वो लोग और इनको मिला करके टोटल कितने तरीके हुए, फैक्टोरियल छः तरीके हो गए, क्योंकि वो पांच लोग तो आपस में सफल होंगे। अब ये जो दो पर्टिकुलर लोग हैं अंदर कितने तरीके से सफल होंगे, फैक्टोरियल टू तरीकों से। तो आंसर इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, देखिए कैसे सॉल्व करेंगे। सो फैक्टोरियल सिक्स है, फैक्टोरियल सिक्स को तो फैक्टोरियल सिक्स रहने दो, सेवन को लिख दो सेवन इंटू फैक्टोरियल सिक्स, और ऊपर कितना आ गया, टू ही आ गया, ये कैंसिल हो गया, तो इसका करेक्ट आंसर कितना आएगा, two upon seven. So this was an easy question, done. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन जो है डेफिनेट इंटीग्रल की बहुत अच्छी प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करते हुए बनाया गया है। क्वेश्चन नोट करिए, क्वेश्चन कहा गया है कि if f x is an even function, if f of x is an even function, ठीक है ना, f n f x is an even function, what is then what is then what is zero to pi, आपसे कहा गया then what is zero to pi f of cos x, f of cos x d x. तो आपसे zero to pi f of cos x d x क्या होगा ये आपसे पूछा गया है कि then what is f of zero to pi f of cos x d x. Option जो आपको दिए गए हैं, ए दिया गया है ज़ीरो, बी दिया गया है ज़ीरो से लेके pi by two f of cos x d x, तीसरा दिया गया है c equal to two times of zero to pi by two f of cos x d x, और fourth option d is equal to one दिया गया है। चलिए आइए देखिए इस क्वेश्चन को कैसे बनाते हैं, देखिए सॉल्व करते हैं।
तो सोल्यूशन बनाने के लिए आपके पास मेनली इंटीग्रल क्या दिया गया है। सबसे पहले देखिए इंटीग्रल आपसे जो वैल्यू पूछी गई है वो आपसे बोली गई है जीरो से लेके पाई और f of cos x d x, ठीक है ना। ये आपके पास फंक्शन है जीरो से लेके pi f of cos x का डी एक्स, ठीक है। आप इसमें नंबर वन दे दीजिए और इसको प्रॉपर्टी लगा दीजिए। अगर हम प्रॉपर्टी इसमें लगा देते हैं तो I is equals to zero to pi f of cos of pi minus x कितना हो गया डी एक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, I is equals to zero to pi f of cos pi minus x कितना होता है आप जानते हैं, minus of cos x d x. But f x कैसा है, इवन फंक्शन है, मतलब एफ एक्स में अगर आप निगेटिव इनपुट डाले हैं तो भी आपको प्लस ही मिलेगा। It means जो आई आपको मिलेगा वो कितना मिलेगा, जीरो से लेके पाई, है ना, जीरो से लेके पाई आपको कितना मिल जाएगा एफ ऑफ कॉस एक्स का डी एक्स। अब देखिए आपने क्या देखा यहाँ पे, आपने ये देखा कि f of a minus x जो है वो किसके इक्वल आ रहा है, एफ एक्स के इक्वल। मतलब प्रॉपर्टी एक और यहाँ पे ए, साथ में दिख रही है कि एफ ऑफ, मतलब जिसको आप ए माइनस एक्स बोलो या टू ए माइनस एक्स बोल दो, इक्वल टू कितना दिख रहा है एफ एक्स। क्यों? क्योंकि जो आपके पास फंक्शन था f of cos of pi minus x जो है वो कितना आ गया, वो आपके पास आ गया f of cos x. Okay, क्यों? क्योंकि इवन बोल रखा था ऑलरेडी, तो जिस वजह से भी आया हो हमसे मतलब नहीं है। तो प्रॉपर्टी क्या लगती है कि जीरो टू जो पाई होगा वो ब्रेक हो जाएगा two times of zero to pi by two में, है ना। तो हमारे पास अब क्या होने वाला है, देखिए अब हमारे पास क्या होने वाला है, ये zero to pi by two में ब्रेक हो जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ this is equals to two times of zero to pi by two, okay, f of cos x d x. तो इस तरीके से भी डायरेक्ट, तो आंसर क्या होगा इसका, आंसर सी होगा। तो डायरेक्टली प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन भी आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं। So this is done. चलिए देखिए अगला क्वेश्चन लिखिए। अगला क्वेश्चन है इफ, ओके क्वेश्चन नोट करिए सभी लोग प्लीज़। क्वेश्चन है if one of the, if one of the lines, okay, if one of the lines, आपके पास लाइन दी गई है एम वाई स्क्वायर और plus one minus m square into x y और minus m x square equal to zero, ये आपके पास लाइन दी गई है। If one of the line given line is a bisector, is a bisector of the angle between the lines x y equal to zero. कह रहा है ये जो लाइन है इसकी कोई एक जो लाइन है, इसकी कोई एक लाइन जो है is a bisector, क्या है, किसका बाइसेक्टर है, ये बाइसेक्टर है किस लाइन का, of the lines x y equal to zero. X y equal to zero line का जो बाइसेक्टर है, तो आपको बताना है कि m की वैल्यू क्या होगी, then m equals to क्या होगा, ठीक है ना। तो आपके पास जो मतलब ये जो लाइन है इस लाइन में से एक लाइन जो है बाइसेक्टर का है, इस इस लाइन में जो कोई एक लाइन है वो बाइसेक्टर है इन लाइंस का। तो देखो एक्स वाई इक्वल टू जो जीरो, इसका सोल्यूशन बनाते हैं अब यहाँ से। तो आपके पास में जो लाइन है x y equal to zero, x y equal to zero का मतलब क्या है, separately x equal to zero and separately y equal to zero. अब y equal to x, y equal to zero और x equal to zero किसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये एक्स एक्सिस को और वाई एक्सिस को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इनके जो बाइसेक्टर बनेंगे, एक तो बनेगी ये वाली लाइन जिसका नाम है y equal to x, और एक बाइसेक्टर ये बनेगी लाइन जिसका नाम है क्या, y equal to minus x. तो कह रहा है कि ये जो लाइन है ये किसको रिप्रेजेंट कर रही है, बाइसेक्टर को रिप्रेजेंट करती है। तो मैं क्या करता हूँ कि y equal to x मैं यहाँ पे पुट कर देता हूँ, या मैं x की जगह y put कर दूंगा या y की जगह मैं x put कर देता हूँ। तो चलिए मैं पुट कर देता हूँ, देखिए क्या हो जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, ये मेरे पास हो जाएगा m। तो मेरे को फाइनली वैल्यू किसकी चाहिए, मेरे को m की वैल्यू चाहिए। ऑप्शन भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, m के जो मेरे को ऑप्शंस दिए गए हैं, ओके, m के जो वैल्यू के ऑप्शन दिए गए हैं, बोला है m equal to one होगा, m equal to minus one by two होगा, okay, m equal to two होगा या m equal to minus two होगा। ये चार ऑप्शन आपके पास में दिए गए हैं। अब ध्यान से देखिए कैसे करेंगे इसको सॉल्व। आपके इसको देखिए किस तरीके से सॉल्व करेंगे। आपको क्या कहा जा रहा है, आपको ये कहा जा रहा है कि y equal to x जो है वो बाइसेक्टर है और ये जो है किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये बाइसेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं y की जगह पे x रख देता हूँ। तो ये अगर y equal to x रख देता हूँ मैं, तो इक्वेशन क्या बन जाएगा, देखिए y equal to x रखने ये बन जाएगा m x square plus one minus m square into x into y, तो y की जगह x रखने पर ही हो गया x square minus m x square equal to कितना हो गया, जीरो हो गया। सो एम एक्स स्क्वायर, और यदि मैं इसको ओपन कर लिया तो plus x square into one कितना हो गया, x square minus m square x square और minus m x square equal to कितना, जीरो। एम एक्स स्क्वायर से एम एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो x square equal to m square x square, okay. So x square से एक्स स्क्वायर कैंसिल कर दीजिए, तो आपके पास कितना आ गया, m square equal to one आ गया ना, तो m equal to plus minus one. तो आपके दो ऑप्शन आ रहे हैं, या तो प्लस वन या तो माइनस वन। तो आपके पास जो अवेलेबल ऑप्शन है वो प्लस वन में ही है। तो एक तो तरीका आपके पास में ये हो गया करने का। आपने क्या किया, क्योंकि ये बाइसेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो आपने कहा कि बाइसेक्टर को जब तुम रिप्रेजेंट कर रहे हो तो बाइसेक्टर तुम्हें क्या करेगा, सेटिस्फाई करेगा। तो आपने बाइसेक्टर से सेटिस्फाई करा के आपने वैल्यू निकाल ली। एक और तरीका हो सकता है, देखिए उस तरीके को भी मैं यहाँ पे करना चाहूँगा। तरीका क्या है, तो आपके पास जो लाइन है, लाइन दी गई है कितनी आपके पास में, एम वाई स्क्वायर है और प्लस में one minus m square into कितना, एक्स वाई, ओके, और माइनस का m x square equal to कितना है, जीरो आपके पास में, ठीक है ना। तो इसको यदि मैं यहाँ से मैं यदि दो लाइन निकालूं पहले, एक मिनट, तो ऐसे करना पड़ेगा। देखिए एम वाई स्क्वायर और minus x y minus m square x y और माइनस का m x square equal to कितना, जीरो। अब यदि मैं यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ वाई, तो देखिए मेरे पास कितना आ जाएगा। यदि मैं वहाँ से वाई कॉमन ले लेता तो मेरे पास कितना आ गया, मेरे पास आ गया एम वाई माइनस एक्स। और यदि मैं यहाँ से एम एक्स स्क्वायर कॉमन ले लिया तो मेरे पास कितना आ गया, यहाँ से कि यहाँ पे आ गया एम वाई माइनस फिर से एक्स बच गया इक्वल टू कितना, जीरो। हम्म, देखिए मुझे यहाँ से एम एक्स कॉमन लेना पड़ेगा, सॉरी। तो अब देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, एम वाई माइनस एक्स और y minus m x equal to कितना, जीरो। तो आपके पास की क्या इक्वेशन हो गया, आपके पास इक्वेशन हो गया यहाँ से m y equal to x, तो y is equal to x upon m, ठीक है ना, एम वाई माइनस एक्स में ये हो गया। एक मिनट, कुछ गलती तो नहीं करी ना हम लोगों ने। आ, ये देखिए यहाँ पे जो है प्लस का एक्स वाई है, ये गलती हुई है। तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा प्लस आएगा, ठीक है ना, और माइनस कॉमन लेंगे तो ये भी प्लस आएगा। सॉरी ये मिस्टेक हो गई थी, इसको सही कर लीजिए। तो एम वाई प्लस एक्स आपने कॉमन लिया है, तो m y plus x equal to zero, तो y is equal to minus x upon m, एक ये चीज़ आ गई है। और दूसरा y is equal to कितना है, एम एक्स है। ये दो लाइन्स आ गई हैं जो रिप्रेजेंट कर रही हैं। ओके, अब कह रहा है कि ये जो दो लाइनों में से एक लाइन जो है बाइसेक्टर है। किसका बाइसेक्टर है, ये जो दो लाइनें हैं वो बाइसेक्टर हैं। किसका बाइसेक्टर है, x into y equal to zero का बाइसेक्टर। तो हमको पता है कि x into y equal to zero के बाइसेक्टर होते हैं। अपने पास y equal to m x होता है, आ, मतलब sorry y equal to x होता है, और एक y is equal to कितना होता है, माइनस एक्स होता है। दो बाइसेक्टर होते हैं। तो यदि मैं फर्स्ट वाले से कंपेयर करता हूँ तो मेरे पास m की वैल्यू कितनी आ रही है, वन आ रही है। तो इस तरीके से दो मेथड हैं, मैंने दोनों मेथड आपको बता दिए हैं, जो मेथड आपको अच्छा लगे आप लोग उस मेथड का इस्तेमाल करके कर सकते हैं। तो ये सवाल हो गया पूरा, अगले सवाल की ओर बढ़ेंगे। डन। चलिए देखिए अगला एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन मैं आपके सामने करवा रहा हूँ। क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन कह रहा है the point on the curve x square equal to two y. Okay, question लिख लीजिए, the point on the curve x square equal to two y, okay, x square equal to two y which is nearest to the point zero comma five, okay, which is nearest to the point zero comma five, मतलब जीरो कॉमा फाइव से जो है नियरेस्ट पॉइंट आपको बताना है। तो देखिए कैसे करेंगे इस सवाल को, देखिए किस तरीके से करना पड़ेगा ये सवाल। आपके पास में कह रहा है the point on the curve x square equal to two y, तो x square equal to two y जो है पैराबोला आपके पास देखिए एक तरीके से पैराबोला बनेगा।
और आपको कह रहा है कि इसके पास एक पॉइंट है जीरो कॉमा फाइव, तो जीरो कॉमा फाइव से सबसे क्लोजेस्ट आपको पॉइंट निकालना है। ओके, तो मुझे लग रहा है यहाँ कहीं इसका क्लोजेस्ट पॉइंट लाई करेगा, तो मैं मान लेता हूँ कि ये पॉइंट कितना है, एच कॉमा के है, एच कॉमा के। अब एक्चुअली ये जो यहाँ पे कर्व है, कर्व पे एच कॉमा के लाई करेगा, तो कंडीशन से, क्योंकि कर्व का इक्वेशन है कितना, x square equal to two y, तो कंडीशन से एच का स्क्वायर इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू के, तो h square equal to two k हो गया। अब देखिए हम निकाल लेते हैं डिस्टेंस, क्योंकि हमें सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस चाहिए, तो I can write distance equal to x two minus x one का square y two minus y one का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा h square plus k minus five का होल स्क्वायर, ठीक है ना, h square plus k minus five का होल स्क्वायर। अब इसको एक काम करिए, क्योंकि हमको डिस्टेंस को मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है, तो मैं इसका स्क्वायर ले लेता हूँ और डी स्क्वायर को एक नया फंक्शन मान लेता हूँ जेड, तो ये कितना हो गया h square plus k minus five का होल स्क्वायर। अब यहाँ से आप एच स्क्वायर को गायब करके लिख सकते हैं। देखिए एच स्क्वायर जो है वो कितना हो जाएगा, एच स्क्वायर की जगह आप पुट कर सकते हैं टू के, ओके, तो ये पूरा का पूरा कंसेप्ट कितना हो गया, देखिए टू के प्लस टू के माइनस फाइव का होल स्क्वायर। और ये नया फंक्शन मैं क्या दे चुका हूँ, इसका नाम जेड दे चुका हूँ। अब देखिए मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, d z by d k मैं कर दूंगा, तो d z by d k is equal to two है ना, टू के तो है ही यहाँ पे, एच स्क्वायर तो टू के था ही पहले, तो टू के के रिस्पेक्ट में कर दिया, ये आ गया प्लस टू और इसका कितना हो जाएगा के माइनस फाइव, ठीक है ना, बस इतना ही हो जाएगा। तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू के प्लस टू के और माइनस का टेन हो गया ना, तो ये कितना हो गया, ये हो गया टू के और माइनस एट, ठीक है ना। अब चलिए देखिए मैक्सिमा या मिनिमा की कंडीशन क्या होती है। मैक्सिमा या मिनिमा की जो कंडीशन होती है that is d z by d k equal to कितना, जीरो, ओके। तो टू के और माइनस का एट इक्वल्स टू कितना हो गया है, जीरो हो गया है। So two of k equals to कितना हो गया, एट, तो k equals to eight by two. तो आंसर के की वैल्यू कितनी आ चुकी है, के की वैल्यू जो है फोर आ चुकी है, ओके। के इक्वल्स टू कितना आ चुका है, फोर आ चुका है, यहाँ से के की वैल्यू फोर आ चुकी है। अब देखिए जो हमारे पास मतलब के की वैल्यू फोर पर ये मिनिमम होगा या मैक्सिमम होगा, तो खैर डायग्राम से दिख रहा है कि मैक्सिमम होने का चांस तो खैर दिख नहीं रहा, बट फिर भी इन केस अगर आप चाहें तो डबल डेरिवेटिव यहाँ से कर सकते हैं, तो आपको पता चल जाएगा कि मिनिमम की कंडीशन आएगी कि मैक्सिमम आएगी। तो अगर आपने d square z by d k square किया, d square z by d k square double derivative किया, देखिए कितना आ रहा माइनस एट, ओके, तो आपके पास सॉरी माइनस एट नहीं आएगा, ओके। इसको आपने डिफ्रेंशिएट किया तो टू के का कितना आ जाएगा, टू का हो जाएगा, टू तो रहेगा और के का कितना हो जाएगा वन। तो आंसर क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो आ गया। ग्रेटर देन जीरो मतलब आपको जो वैल्यू हो रही है वो क्या मिलेगी, मिनिमा मिलेगी, ओके। टू इंटू वन आया ना आपके पास में, तो आपको मिनिमा मिलेगा इस पॉइंट पर। तो के इक्वल टू फोर पर आपको मिनिमा पॉइंट मिलेगा। तो कह रहा है कि बताइए सबसे जो छोटा पॉइंट होगा वो क्या होगा, आपको ये बोल रहा है। The point पूछा गया है कि कर्व पर जो पॉइंट होगा वो क्या होगा। तो के इक्वल टू फोर है, ओके, तो x square equal to two k है, है ना। तो एक्स के अपने पास कितना आ चुका है, के हमारे पास आ चुका है, के हमारे पास आ चुका है फोर। तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू कितना निकालेंगे, टू इंटू फोर, तो x equal to x square equal to कितना हो गया एट, तो x equal to कितना हो गया टू रूट टू। तो जो पॉइंट बैठा होगा इसके ऊपर जो मिनिमम पोजीशन पे होगा उसका नाम क्या होगा, टू रूट टू, एच की पोजीशन टू रूट टू आई है और के की पोजीशन क्या आई है, के की पोजीशन आपके पास आई है कितनी, के की पोजीशन आपके पास आई है फोर। तो पॉइंट होंगे two root two comma four. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, के वी एस में ये पूछा गया है रिसेंटली एग्जाम में, तो ऐसे क्वेश्चंस आते हैं। डन। चलिए चलिए दोस्तों अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही ब्यूटीफुल मैं कहूँगा। तो क्वेश्चन क्या है, देखिए क्वेश्चन कह रहा था मैक्सिमम वैल्यू, ओके आपको बतानी है maximum value of the function. आपको फंक्शन दिया गया है x into x minus one, okay x into x minus one और प्लस वन की whole power one by three की आपको मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। और ध्यान से देखिए यहाँ पे जो इंटरवल दिया गया है x is starting from zero to capital one है, ओ सॉरी क्लोज इंटरवल वन दिया गया है। तो देखिए यहाँ पे ये क्लोज जैसे ही लगा होता तो आप समझ जाइए कि आपको इस इंटरवल में आपको एब्सोल्यूट मैक्सिमा और एब्सोल्यूट मिनिमा निकालना है। आपके पास चार ऑप्शन भी दिए गए हैं, ऑप्शन भी मैं लिख देता हूँ। ऑप्शन है आपके पास वन बाई थ्री की power one by three, okay, दूसरा ऑप्शन है आपके पास में वन बाई टू, तीसरा ऑप्शन आपके पास में वन, चौथा ऑप्शन आपके पास में जीरो। चलिए आइए इस क्वेश्चन का सोल्यूशन बनाते हैं। तो कैसे करेंगे इसका सोल्यूशन, देखिए सबसे पहले तो आपके पास में जो फंक्शन है सबसे पहले आपने उसको y लिख लिया, तो y equal to x into x minus one, ठीक है ना। आप चाहें तो इसको ओपन भी कर दें, x into x minus one को क्या दिक्कत है ओपन करने में। तो यहाँ पे ये ब्रैकेट के अंदर कितना है, एक्स स्क्वायर माइनस का x हो जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और प्लस वन की पावर कितना है वन बाई थ्री, ठीक है। चलिए अब एक काम करता हूँ, मैं इसको डिफरेंशिएट कर देता हूँ। तो d by d x equal to कितना हो जाएगा, देखिए एन एक्स की पावर एन माइनस वन से कितना हो जाएगा वन अपॉन थ्री, ओके, और x square minus x plus one की power one upon three minus का वन, ठीक है ना। One upon three minus one मतलब one minus three by three कितना हो जाएगा, माइनस का टू बाई थ्री हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एक्स और माइनस का वन, ओके। अब देखिए इसको मैं और ज़्यादा बेटर क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ वन अपॉन थ्री, नीचे कितना चला जाएगा x square minus x plus one की whole power two by three, ठीक है ना, की whole power two by three, और ऊपर कितना है टू एक्स माइनस वन, ये हो चुका है, है ना। अब देखिए आपको पता है कि डी बाई डी एक्स को जो होता है हम लोग मैक्सिमा या मिनिमा के लिए किससे कंपेयर करते हैं, जीरो से कंपेयर करते हैं, ओके। तो एक ही चीज़ बन रही है जीरो होने के लिए कि two x minus one equal to zero हो जाए, two x minus one equal to zero यानी कि two x equal to one, मतलब एक्स इक्वल टू कितना वन बाई टू। तो चलिए वन बाई टू पर मैं वैल्यू निकालता हूँ।
कि इसकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी निकलती है वन बाई टू पर। तो यदि मैं x equal to one by two, क्योंकि हमें एब्सोल्यूट मैक्सिमा निकालना है ना, तो मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है, तो मैक्सिमम वैल्यू निकालनी तो मैं वन बाई टू पुट कर देता हूँ। देखिए तो और हमारे पास क्लोज इंटरवल आपके पास ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहा है, तो जब आपके पास क्लोज इंटरवल एग्जिस्ट कर रहा है तो आपको सेकेंड डेरिवेटिव टेस्ट लगाने की जरूरत नहीं, आप सीधे वैल्यू रखते जाइए। देखिए आपके पास वैल्यू आएगी, तो x equal to one by two पर जो आपके पास वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, देखिए मैं लिख देता हूँ वन अपॉन टू और one upon two minus one मतलब माइनस वन बाई टू और प्लस का वन। तो ये वैल्यू आपके पास में कितनी आ गई, देखिए minus one by four plus one that is equals to three by four आ गई वैल्यू। ओके चलिए थ्री बाई फोर ये वैल्यू आ चुकी, बट ऑप्शन में थ्री बाई फोर कोई वैल्यू नहीं है। अब आइए हम जीरो पर चेक करते हैं और वन पर चेक करते हैं, शायद इनमें से कोई वैल्यू हमको मिल जाए। तो जैसे ही मैंने जीरो पर चेक किया तो जीरो और ये भी जीरो माइनस वन कितना बन जाएगा, जीरो हो गया, जीरो प्लस वन मतलब that is equals to one की पावर वन बाई थ्री, तो कितना आ गया वन आ गई मैक्सिमम वैल्यू। अब चलिए वन पर भी चेक कर लेता हूँ, तो one into one minus one कितना हो जाएगा जीरो, तो एफ ऑफ वन पर भी जो वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, वन की power one by three equal to one. मतलब दोनों पॉइंट पर x equal to zero पर और x equal to one पर जो वैल्यू आ रही है सेम आ रही है। और यही आपको जो है थ्री बाई फोर, देखिए थ्री बाई फोर तो जीरो पॉइंट समथिंग होगा ना, मतलब ये एब्सोल्यूट मैक्सिमा नहीं है। यहाँ पर जो एब्सोल्यूट मैक्सिमा आएगा वो कितना आएगा, वन आएगा। तो इसका करेक्ट आंसर कितना है, वन है। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन की तैयारी कीजिए आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन जो आपके केवीएस एग्जाम में पूछा गया वो भी बहुत प्यारा क्वेश्चन आया, बहुत ब्यूटीफुल क्वेश्चन आया है। आइए देखते हैं वो क्वेश्चन क्या है। ठीक है, चलिए मैं क्वेश्चन पूरा पूरा लिख रहा हूँ आपके सामने, तब आपको ये क्लियर कर पाऊंगा। देखिए क्वेश्चन क्या है। यस, सो क्वेश्चन is, कह रहा relation R is in a set, okay A, आपके पास कह रहा कि कोई रिलेशन are है एक सेट ए में दिया गया है, सेट ए में रिलेशन are जो दिया जा रहा है वो इस तरीके से है, relation R in a set A is equals to, hmm मतलब आपको ये जो है relation R in a set A equals to, थोड़ा सा क्वेश्चन में मेरे को कहीं ना कहीं प्रॉब्लम लग रही है कि relation R in a set A, okay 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 okay, देखिए देखिए थोड़ा सा लिखने की लैंग्वेज में थोड़ा सा चेंज आया है। जो आपके पास सेट ए दिया गया वो ये है, सेट ए पहले दिया गया है, तो सेट ए है x belongs to Z, set builder form में लिखा है, और x की वैल्यू जो है वो कहाँ से कहाँ लाई कर रही है, जीरो से लेकर ट्वेल्व लाई कर रही है। बहुत बढ़िया। तो ये आपके पास में सेट ए है कि x is Z, Z मतलब इंटीजर है, और आपके पास में जो वैल्यूज लाई कर रही हैं जीरो से लेकर ट्वेल्व, मतलब कुल मिला के जो आपके पास में सेट ए है वो जीरो वन टू थ्री से लेकर कहाँ तक जाएगा, ट्वेल्व तक जाएगा। कुल मिला के बात ये हुई। अब कह रहा है इसमें जो आप रिलेशन are देते हो किस तरीके से, आर इक्वल टू है, R is the relation of A comma B, A comma B, okay, such that, such that A minus B is divisible by four, A minus B is divisible by four. कह रहा है कि ए माइनस बी का जो मॉडुलस है वो फोर से डिविजिबल है, तो आपको कह रहा है कि इक्विवेलेंस क्लास ऑफ आपको टू देनी है। Then equivalence class of element two, then equivalence class of any element आपको टू, टू की इक्विवेलेंट क्लास आपको देनी है। देखिए तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आपको केवल ये पहचानना है कि टू के साथ जो है कौन ऐसा नंबर होगा कि डिविजिबल बाई फोर होगा। तो देखिए साफ साफ मैं यहीं पर बना देता हूँ, अगर आप टू के साथ टू को पेयर कराओगे तो टू माइनस टू जो होगा तो कितना आता है जीरो, और जीरो फोर से डिविजिबल। फिर ओके टू हो गया, टू के बाद फोर नहीं होगा because two minus four, two के बाद कितना हो जाएगा सिक्स हो जाएगा, सिक्स के बाद कितना हो जाएगा देखिए टू माइनस एट अगर आप करते हैं तो नहीं होगा, एट भी नहीं होगा। ओके सिक्स हो गया आपके पास में, ठीक है, और देखिए सिक्स हो गया, टू हो गया, सिक्स हो गया, एट नहीं हुआ, एट के बाद क्या हो गया टेन हो गया आपके पास में। ओके टेन हो गया, टेन के बाद आपके पास ट्वेल्व हुआ क्या देखिए, तो अगर आप ट्वेल्व टू माइनस ट्वेल्व करते हैं, टू माइनस ट्वेल्व करते हैं है ना, तो अगर आप टू माइनस ट्वेल्व करते हैं तो माइनस टेन आता है, माइनस टेन फोर से डिवाइड नहीं होता, तो ट्वेल्व भी नहीं होगा। फोर्टीन देखिए टू माइनस फोर्टीन अगर आप करेंगे तो two minus fourteen equal to कितना हो जाएगा माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा। ओके और आपके पास ओके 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 फोर्टीन तो आप जा ही नहीं सकते ना, क्योंकि आपके पास ट्वेल्व तक ही तो मेंबर हैं। तो इसकी इक्विवेलेंस क्लास जो जनरेट होगी, ओके, जिसको आप ऐसे लिखते हैं कि equivalence class of the two, okay, जो टू की इक्विवेलेंस क्लास होगी जनरेट होगी वो क्या होगी, वो टू होगी, सिक्स होगी और टेन होगी। तो इसका करेक्ट आंसर है टू सिक्स एंड टेन। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन जो था केवीएस के एग्जामिनेशन में आया था, तो है काफ़ी इजी क्वेश्चन, बट प्रिपेयर होकर के जाइए तो सब कुछ बनेगा। डन। चलिए अगला जो क्वेश्चन है, ये तो मैं इसके बारे में ये कहूँगा कि ये इतना ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट करता है ये क्वेश्चन कि भाई पूछो ही मत। ओके, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट करता है, तो इसको आइए सॉल्व करते हैं। लिखिए probability that A speaks truth, A speaks truth, A speaks truth, A speaks truth is four by five. मतलब ए के जो सत्य बोलने की प्रायिकता वो कितनी है, चार बटे पाँच है। Okay, a coin is tossed, इसके बाद है अ क्वाइन is tossed, इसके बाद एक क्वाइन जो है उसको टॉस किया गया है। A coin is tossed, A reports that head appears, A reports that a head appears, और ए बोलता है कि एक हेड आया है, ए बोलता है क्या आया हेड आया। ओके, एक क्वाइन को टॉस किया जाता है और A reports that head appears. Okay, मतलब देखो पहले क्या हुआ है, पहले टॉस हुआ है और उसके बाद वो बोलता है हेड आया है। पहले कहता है टॉस हुआ है और उसके बाद वो कहता है हेड आया है, ठीक ना। तो पहले नंबर पे क्या है, पहले टॉस हुआ है और उसके बाद क्या कहता है, वो कहता है कि हेड आया है। ओके, ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को।
तो क्या है, a coin is toss, A reports that head appears, ठीक है ना, the probability that there was a head, आपको निकालना है the probability that there was a head, मतलब कुल मिला के आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है यहाँ पर कि प्रोबेबिलिटी निकालनी है आपको यहाँ पर कि वाकई में वहाँ पर हेड आया है, तो हेड आने की आपको प्रोबेबिलिटी यहाँ पे निकालनी है, ठीक है ना, हेड आने की प्रोबेबिलिटी आपको यहाँ पे निकालनी है। तो इसको करने के दो तरीके हैं। एक तो देखो ध्यान से देखा जाए तो इस क्वेश्चन को ऐसे भी कर सकते हो कि अगर उसने हेड उछाला है, अगर A reports that head appear, okay, A reports that head appear, मतलब कि उछालने के बाद उसने कहा है कि हेड आया है और हेड आने के ऊपर वाकई में हेड आया है, मतलब वो क्या बोल रहा है, ट्रुथ बोल रहा है। तो कुल मिलाकर के आंसर कितना आ जाएगा, four by five, four by five, मतलब ट्रुथ बोलने की प्रोबेबिलिटी कितनी आ गई उसकी, फोर बाई फाइव। बिना कुछ करे आंसर इसका आप फोर बाई फाइव दे दीजिए। अब देखिए दूसरा मेथड भी है इसका, जो बड़ा मेथड है, जो ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग लेकर के आता है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले क्या है, आप इवेंट मान लो, तो आपको इवन मान लो, क्या है इवन जो इवेंट है वो मान लो speaking truth, speaking truth, okay. तो स्पीकिंग ट्रुथ की प्रोबेबिलिटी आपके पास कितनी है, फोर बाई फाइव, मतलब चार, पाँच में से चार केसेस पे वो सत्य बोलता है और एक केसेस पे असत्य बोलता है। तो ई टू जो है आप मान लो झूठ बोलने की प्रोबेबिलिटी है फॉल्स, ओके, स्पीकिंग फॉल्स। तो ई टू आपने कितना मान लिया, वन बाई फाइव, बहुत शाही, बहुत शानदार भाई। तो ई टू आपने मान लिया वन बाई फाइव। अब देखिए, अब इसके बाद क्या है, अम, स्पीकिंग ट्रुथ। अब आपको कहा गया है कि probability that speak truth is four by five, ठीक है ना। अब कह रहा है a coin is tossed, a coin is tossed and A reports that head appears. देखो भाई, तो अब हेड या टेल आने की प्रोबेबिलिटी अपन निकालते हैं, हेड या टेल। तो इसको मैं लिख लेता हूँ एच और टेल, जो भी है, मतलब जो भी आप टॉस करोगे हेड आएगा या टेल आएगा, ठीक है ना। तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी, अगर आपके पास वो बंदा जो है बिल्कुल सच बोल रहा है कि हाँ भाई, वो कह रहा बंदा क्या है, ट्रुथ बोल रहा है, स्पीकिंग ट्रुथ, इवन मतलब स्पीकिंग ट्रुथ, सच बोलने के बाद हेड आने की प्रोबेबिलिटी उसकी कितनी होगी, वन बाई टू होगी। सच बोलने के बाद हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन बाई टू, कि हेड आया है कि नहीं आया है, है ना, फिलहाल आया है, तो सच बोल रहा है और ऊपर से वास्तव में हेड आ चुका है, तो सच बोलने के ऊपर हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन बाई टू होगी, ठीक है ना। दूसरी बात देखिए कि अगर प्रोबेबिलिटी वो झूठ बोल रहा है ई टू, ओके, वो क्या बोल रहा है, झूठ बोल रहा है ई टू, और ई टू के ऊपर E two के ऊपर जो है प्रोबेबिलिटी जो है हेड आने की, ओके, प्रोबेबिलिटी ई टू के ऊपर किस चीज़ की, हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी होगी, झूठ बोलने के बाद भी अगर वो झूठ बोल रहा है तो हेड आने की प्रोबेबिलिटी कितनी होगी, वन बाई टू। भाई देखो हेड आएगा ही, चाहे वो सच बोले चाहे वो झूठ बोले, हेड आने की प्रोबेबिलिटी तो यही होगी। बस आपने क्या करे, आपने दो केसेस बना लिए कि अगर वो सच बोलता है तो वाकई में हेड आ रहा है, प्रोबेबिलिटी क्या है, और अगर वो झूठ बोल रहा है तो हेड आ रहा है तो प्रोबेबिलिटी क्या है। एक तरीके से आपने ये निकाले, इसको एच ही कर दो। अब देखिए क्वेश्चन क्या लगाना है, अगर कह रहा है कि अगर हेड आ चुका है तो उसके सच बोलने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मतलब अपन को यहाँ पे बेस थ्योरम लगानी पड़ेगी। अगर हेड आ चुका है तो हमको ई वन निकालनी है, ठीक है ना। तो देखिए क्या कैसे करना पड़ेगा, अपन को पता है इसके केसेस क्या होते हैं। इसके केसेस होते हैं P E one multiply by P H upon E one plus P E two और मल्टीप्लाई बाई पी यहाँ पे कितना आएगा एच अपॉन ई टू, और वहाँ पे जो ऊपर जो फेवरेबल केस होता है उसको वैसे का वैसे ही ऊपर रख दो, तो P E one multiply by P H upon E one, ठीक है ना। आइए वैल्यू पुट कर देते हैं। देखिए यहाँ पे तो पी ई वन कितना है अपने पास में, हेड साफ बोलने सच बोलने की four by five multiply by कितना है वन बाई टू, नीचे कितना आ जाएगा देखिए नीचे four by five multiply by one by two plus one by five multiply by one by two, ठीक है। चलो अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं सारी चीज़ें। तो इसको आप जब सॉल्व कर रहे हैं देखो four by five one by two, तो इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ, फोर अपॉन कितना हो गया टेन, नीचे four by ten plus one by ten, answer कितना आ जाएगा इसका four by five is the correct answer, so it is done. चलिए अग, अब अगले कंसेप्ट पर मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ। जो अगला कंसेप्ट है वो है linear combination of vector. Okay, तो लीनियर कॉम्बिनेशन ऑफ वेक्टर के बारे में अगला अगला क्वेश्चन। तो देखिए आप क्या कह सकते हैं कि अगर तीन वेक्टर आपके पास कोप्लेनर है, ओके, तीन वेक्टर आपके पास कोप्लेनर है, थोड़ा सा ही गलत बन गया, यस, ये देखिए तीन वेक्टर आपके पास कोप्लेनर है, ये वेक्टर ए है और ये आपके पास में क्या है वेक्टर बी है, ठीक है, ये वेक्टर ए है और ये आपके पास में कितने हैं वेक्टर बी है। तो आपके पास ये जो वेक्टर होगा इसको सपोज आप मान लीजिए वेक्टर are, तो वेक्टर आर जो होगा इन दोनों का लीनियर कॉम्बिनेशन होगा। तो मैं लिख सकता हूँ vector r is equal to होगा vector A times vector A का एक्स टाइम्स और वेक्टर बी का कितने time Y times, vector B का वाई टाइम्स। इसको बोलते हैं linear combination of vectors, okay. और ये मतलब ये तो अभी आपने मैंने दो वेक्टर में आपको दिखाया, ये तीन वेक्टर में भी इस्तेमाल आप कर सकते हो, ओके। अगर आपके पास तीन वेक्टर का कॉम्बिनेशन जो रहेगा सी रहेगा, सी तीसरा वेक्टर रहेगा, अगर आप तीन वेक्टर ले लेंगे तो vector r is equal to x vector A plus y vector B plus z vector C, ठीक है, x vector A plus y vector B plus z vector C. अब यहाँ पे एक चीज़ और आती है कि तीन वेक्टर जो हैं लीनियरली डिपेंडेंट है, ओके। तो एक कंडीशन मैं आपको और यहाँ पर बता रहा हूँ जिसका नाम है लीनियर डिपेंडेंस, ठीक है। तो एक कंडीशन मैं आपको यहाँ पर और बता रहा हूँ जिसका नाम है लीनियर डिपेंडेंस, डिपेंडेंस। तो क्या है देखिए लीनियर डिपेंडेंस की कंडीशन। अगर आपके पास में तीन वेक्टर इस टाइप में है कि तीन वेक्टर आपके पास में वेक्टर ए है, वेक्टर बी है और वेक्टर सी है, तो आप लिखेंगे कि three vectors vector A, vector B and vector C are linearly dependent. Okay, तीनों क्या होंगी लीनियरली डिपेंडेंट इफ, कब, जब x vector A plus y vector B और जेड वेक्टर सी की वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। When x vector A plus y vector B plus z vector C equal to zero, provided, जबकि ये बात पता है कि x comma y comma z not all zero, not all zero, ठीक है ना। अगर ये सबके सब एक साथ जीरो नहीं है, ओके, और तीनों का सम करने पर आपको जीरो मिल जाए, इसका मतलब समझ जो क्या है ये, ये आपके पास में जो वेक्टर हैं लीनियरली डिपेंडेंट है, ओके। ये तीनों वेक्टर आपके कैसे हैं, लीनियरली डिपेंडेंट है। चलिए अब नेक्स्ट इस पर क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके एग्जाम में पूछा गया है। वो क्वेश्चन क्या है, देखिए आपसे कहा गया है for expressing the vector, okay, for expressing the vector, आपके सामने एक वेक्टर दिया गया है, वेक्टर x इक्वल टू कैसा लिखा है, 26 ऊपर लिखा है और 12 लिखा है, इधर 2 लिखा है, 26 12 2 as a linear combination of, as a linear combination of, combination of किसका किसका लीनियर कॉम्बिनेशन, किसका किसका लीनियर कॉम्बिनेशन, सी वन का, सी टू का, सी थ्री का। तो सी वन जो आपको दिया गया है वो कितना दिया गया, सी वन दिया है one minus one minus one, C two कितना दिया गया आपको, सी टू दिया गया है वन वन ज़ीरो, और सी थ्री आपको कितना दिया गया है, सी थ्री आपको दिया गया है, सी थ्री आपको दिया गया है ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है ना। अब कह रहा है कि अगर ये जो वेक्टर हमारे पास में ये वाला है एक्स वेक्टर, अगर वो लीनियर कॉम्बिनेशन है तो बताइए लीनियर कॉम्बिनेशन किस तरीके का है, एज लीनियर कॉम्बिनेशन एज कैसे लिखा जाएगा, alpha C one Alpha C one plus beta C two plus gamma C three है। ओके, तो आपको बताना है अल्फ़ा बीटा गामा की वैल्यू क्या होगी, अल्फ़ा बीटा गामा की वैल्यू क्या होगी। आइए अब इस क्वेश्चन को समझते हैं। ये लीनियर डिपेंडेंस का क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए गए हैं, पहला ऑप्शन है सेवन नाइन नाइनटीन, दूसरा ऑप्शन है आपके पास नाइन सेवन नाइनटीन, तीसरा ऑप्शन आपके पास में कितना वन, तीसरा ऑप्शन आपके पास में है नाइनटीन नाइन और सेवन, और चौथा ऑप्शन जो आपके पास में है वो कितना है सेवन नाइनटीन और नाइन। ये देखिए, ठीक है, सेवन नाइनटी नाइन। क्या कह रहा है क्वेश्चन, क्वेश्चन को समझो आप पहले। क्वेश्चन कह रहा है आपके पास में कि एक वेक्टर आपके पास में एक्स है, एक वेक्टर आपके पास में एक्स है, तो आपके पास में जो एक्स वेक्टर दे रखा बड़े अद्भुत तरीके से दे रखा है। यहाँ पे देखिए ट्वेंटी सिक्स ट्वेल्व टू, तो इसको सिंप्लीफाई कर लो। ये जो वेक्टर है आपके पास में ये है twenty six i cap, okay, plus twelve j cap plus कितना ट्वेल्व, इसको लिख सकते हो आप टू के कैप, ऐसे बना सकते हो आप। ओके, ये तीन पार्ट में आपको वेक्टर दिया गया, एक प्लस टू के कैप, ये हो गया। अब कह रहा है कि ये जो वेक्टर है ये आपके पास में तीन अदर वेक्टर दिए गए हैं। कौन कौन वेक्टर दिए गए हैं? एक दिया गया है सी वन वेक्टर, और दूसरा दिया गया सी टू वेक्टर, और तीसरा दिया गया सी थ्री वेक्टर। तो आपको कह रहा है कि एक्स जो है इन तीनों का लीनियर कॉम्बिनेशन है अल्फा बीटा गामा कांस्टेंट के साथ। तो x is equals to कितना हो जाएगा, x is equals to हो जाएगा alpha vector C one plus beta vector C two plus gamma vector कितना हो जाएगा सी थ्री, ठीक है ना। तो यदि मैं इसको लिखूं तो कैसा लिखूंगा, देखो जी आप, आप इसको समझो। तो x vector equal to कितना है ट्वेंटी सिक्स आई कैप, ठीक है ना, ट्वेंटी सिक्स आई कैप और plus twelve j cap plus twelve j cap, ठीक है ना, और फिर कितना है अपने पास में plus two k cap equals to alpha, ठीक है, बाहर अल्फा आपके पास में सी वन वेक्टर कितना दिया है, देखो सी वन दिया है one minus one one minus one, तो i cap minus j cap minus k cap plus C two beta आपके पास में सी टू कितना दिया आपके पास में वन, मतलब आई कैप और वन यानी कि जे कैप और प्लस जीरो के कैप, ठीक है ना। और सी थ्री आपके पास में कितना दिया गया है, सी थ्री आपके पास में दिया गया है कि सी थ्री आपके पास में दिया गया है कितना, सी थ्री आपके पास में दिया गया है zero zero one, zero i cap plus zero j cap plus zero k cap, ये है। आपसे कहा गया कि यदि ऐसा है तो अल्फा बीटा और गामा की पहचान करो। तो दो तरीके देखिए, सबसे पहले इनको सिंप्लीफाई करके आप i cap j cap k cap के टर्म्स में इक्वेशन बना लो और फिर इसके बाद आप इसको क्या कर लो, सॉल्व कर लो। तो यदि मैं ऐसा ही कर लेता हूँ तो देखिए क्या हो जाएगा मेरे पास, तो twenty six i cap plus twelve j cap plus टू के कैप, ठीक है ना। यदि मैं आई कैप यहाँ से कॉमन ले लूँ तो देखिए कितना आएगा मेरे पास अल्फ़ा, ठीक है ना। आई कैप यदि मैं कॉमन ले लेता हूँ तो कितना आएगा मेरे पास अल्फ़ा, इससे आएगा, इससे प्लस बीटा आएगा और इससे प्लस कितना आएगा ज़ीरो, यानी कि यहाँ पे केवल कितना आ रहा है ज़ीरो आ रहा है। अगला देखिए जे कैप अगर मैं कॉमन लेता हूँ कितना आता है तो माइनस अल्फ़ा, ओके, और प्लस का बीटा और प्लस का कितना है ज़ीरो है। चलिए लास्ट देखिए आपके पास में अगर मैं के कैप कॉमन लेता हूँ तो पहले वाले में कितना आएगा देखिए माइनस अल्फ़ा, दूसरे वाले में कुछ नहीं है, तीसरे वाले में कुछ नहीं है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पे पता लगाना है कि अल्फ़ा बीटा और गामा, एक मिनट यार सी थ्री, एक मिनट कुछ गलती हो गई है यहाँ पे, कोफिशिएंट तो मैंने टोटली गायब कर दिया ना, ये क्या था अपने पास में सी थ्री नहीं था, ये गामा था, ठीक ना, यस ये अब ठीक है। देखिए तो आपके पास में एक बार मैं चेक कर लेता हूँ, देखिए आपके पास में क्या है, पहला है one minus one minus one बिल्कुल सही है, दूसरा है वन वन जीरो और तीसरा है जीरो जीरो this. अब कह रहा है कि ये आपके पास में रिलेशनशिप बन रही है, ठीक है ना, और आपको ले करके आना है तीनों वैल्यूज़, किसकी किसकी चाहिए आपके पास में वैल्यूज़ चाहिए आपको, तो तीसरा वाला zero i cap plus zero j cap plus k cap है, इसीलिए गलती हो रही थी, प्लस देखिए थोड़ा चेक कर लूँ, लास्ट वाले में जीरो, हाँ प्लस के कैप आएगा, देखिए जीरो जीरो वन है ना, इस वजह से गलती हो रही थी, प्लस कितना हो जाएगा के कैप, ठीक है ना, तो के कैप में कितना आपके पास आ जाएगा, के कैप में आपके पास में केवल जो है के कैप में आपके पास गामा बचेगा, ठीक है ना, के कैप में आपके पास में कितना बचेगा गामा बचेगा, और जो आपके पास क्वेश्चन है छब्बीस बारह दो बिल्कुल सही है, छब्बीस बारह दो बिल्कुल सही है। अब देखिए आपको, अब आपको पता लगाना है कि कौन सा आपके पास में पेयर जो है वो सही है, कौन सा आपके पास में जो पेयर है वो आपको बताना है कि सही है, ठीक है। और एक चीज़ और यहाँ पे देखिए थोड़ी सी और मिस्टेक कहीं ना कहीं हो रही है, अल्फ़ा आई कैप और के कैप में दो जाएगा, यहाँ पे भी माइनस अल्फ़ा आएगा, यहाँ पे भी गलती हुई है, तो माइनस अल्फ़ा प्लस कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, अब बिल्कुल सही है ये। ओके यहाँ पे देख लूँ मैं बीटा में, बीटा में कितने पास जे कैप में मेरे पास देखिए एक ये आएगा माइनस अल्फ़ा और प्लस का बीटा, अब देखिए बिल्कुल सही है। अब देखिए इसको करने के आपके पास में दो तरीके हैं, या तो आप इक्वेशन सॉल्व कर लो, या तो आप क्या करो इक्वेशन सॉल्व कर लो, ठीक है ना, हाँ एक गामा है, यस, या तो आप जो है इक्वेशन सॉल्व कर लो। इक्वेशन सॉल्व करने से आपके पास में देखिए दो आ जाएंगे, जैसे ये जो है आपके पास में आई कैप वाला और ये वाला, इन दोनों इक्वेशंस को आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। तो चलो अपन इसको क्यों ना सॉल्व कर लें। तो एक है alpha plus beta equal to twenty six है और दूसरा minus alpha plus beta equals to कितना है अपने पास में ट्वेल्व है। तो ऐड कर दिया आपने तो टू बीटा इक्वल टू छः और दो कितना हो गया आठ और ये तीन, तो यहाँ से बीटा की वैल्यू कितनी आ जाएगी नाइनटीन आ जाएगी, मतलब बीटा जो आपके पास में है कितना है नाइनटीन है। तो ऑप्शन में देखिए जो बीटा मतलब कि जो सेकंड वाला कोफिशिएंट नाइनटीन केवल ऑप्शन नंबर फोर में है, Seven nineteen and nine. Okay, तो एक तरीका तो यह है, और दूसरा तरीका ये कि आप ऑप्शन में पुट करके भी निकाल सकते हो कि अल्फ़ा बीटा ज़ीरो जो है आई कैप का कोफिशिएंट दे देगा, कौन सा होगा। आपको तीनों को अल्फ़ा और बीटा ऐड कर दीजिए। तो देखिए ऑप्शन में यदि बात की जाए तो एक अल्फ़ा दिया है और बीटा दिया है, तो सात और उन्नीस कितना होता है छब्बीस, इसमें नौ और सात होता है, इसमें नौ और सात होता है, इसमें उन्नीस और नौ, केवल इसमें आपका जो सम प्रोड्यूस करके दे रहा है वो कितना दे रहा है छब्बीस दे रहा है ये वाले में। ओके, इसमें आपका योग कितना दे रहा है छब्बीस, और आपको चाहिए भी कितना है आई कैप का गुणांक छब्बीस चाहिए, तो करेक्ट आपको ट्वेंटी सिक्स चाहिए ना, तो इस वजह से आपको सम केवल यही प्रोड्यूस करके दे रहा है, जो जोड़ है केवल यही आपको प्रोड्यूस करके दे रहा है, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका, करेक्ट ऑप्शन आपका जो है डी ऑप्शन होगा। ओके, तो दो तरीके मैंने इसको करने के बता दिए, एक तो आपकी फुल मेथड है और एक आप इसको शॉर्ट मेथड से भी कर सकते हो। So this is done. Okay, तो फ्रेंड्स ये इस, इस स्पेशल सेशन को जो हम PGT एंड TGT के लिए प्रैक्टिस कर रहे थे, आ, हमें इजाज़त दीजिए, हम यहीं पर इसको एंड करते हैं। Thank you so much for being with Lokesh sir, unlimited study zone. Have a nice day, bye bye.